देखिए, अगर आप भी एक लेबर कार्ड धारक हैं तो आपके लिए जो है बिहार सरकार के द्वारा एक बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना जारी किया गया है। तो इस सूचना के बारे में हम बात करेंगे कि आपको क्या करना है, क्या नहीं करना है और कैसे करना है। तो प्लीज़ वीडियो शुरू से अंत तक लेकर जरूर देखिएगा और वीडियो थोड़ा सा अच्छा लगे तो प्लीज़ भाई को सपोर्ट करने के लिए वीडियो को लाइक करिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि बिहार सरकार के द्वारा जितने भी भवन निर्माण से जुड़ी लेबर हैं, जिनका लेबर कार्ड बना हुआ है, उन सभी से जो है अपील यहाँ पे किया जा रहा है कि अगर आपने भी अपना लेबर कार्ड बनवाया हुआ है और आपको इन कल्याणकारी योजनाओं का लाभ चाहिए तो आपका जो लेबर कार्ड है उसको रिन्यूअल करवानी पड़ेगी, क्योंकि आप सभी भली भांति जानते हैं कि लेबर कार्ड का जो वैलिडिटी होता है पाँच सालों के लिए ही होता है, उसके बाद फिर से जो दोबारा आपको रिन्यूअल करवानी होती है। काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो कि भवन निर्माण से जुड़ी काम करते हैं, बट उनका अभी तक जो है लेबर रजिस्ट्रेशन नहीं हुआ है, तो उनका भी अपील किया गया है कि आप भी अपना जो लेबर रजिस्ट्रेशन है उसको कर लीजिए। इसके साथ ही साथ बोला गया है कि जिन्होंने ओल्ड मड में, जैसे कि पहले जो है ऑफलाइन प्रक्रिया के माध्यम से लेबर रजिस्ट्रेशन होता था, तो अगर आपने ऑफलाइन के माध्यम से लेबर रजिस्ट्रेशन करवाया हुआ है तो अपना जो रजिस्ट्रेशन है फिर से यहाँ पे ऑनलाइन ज़रूर करवा लें, चूँकि आपको किसी प्रकार की कोई समस्या ना हो। और ये काम जो है आप पंद्रह नौ दो हज़ार तेईस से पहले करें, ये जानकारी यहाँ पे जो भी लेबर कार्ड धारी हैं उनको दिया जा रहा है। तो ऐसे में अगर आप भी एक लेबर कार्ड धारी हैं, ठीक है, आपने लेबर कार्ड नहीं बनवाया हुआ है या फिर आप लेबर कार्ड बनवाए हैं तो उसको आप कैसे चेक कर सकते हैं, को मतलब रिन्यूअल के लिए अवेलेबल है कि नहीं है, या फिर एक्सपायर हुआ है कि नहीं हुआ है, और उसको कैसे रिन्यूअल करेंगे, सभी जानकारी इस वीडियो में हम क्लियर करके बताएंगे। उसके लिए करना क्या है, सबसे पहले इसका जो ऑफिशियल पोर्टल है यहाँ पे आपको आना है। अब ऑफिशियल पोर्टल पे आने के लिए आप जो है यहाँ पे सर्च कर सकते हैं Bihar Labour Card Online कैसे बनाएं इजी टू नेट। तो फर्स्ट में जो आपको वेबसाइट मिलेगा यहाँ से इसको ओपन करेंगे और इसमें जो है लेबर कार्ड बनाने का सभी प्रक्रिया को बताया गया है, जिसके आप चाह जिसे आप चाहें तो पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं। नीचे आएगा, आइए नीचे आएंगे तो यहाँ पे ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक मिलेगा, इस पर आप क्लिक करेंगे तो इसका ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाएंगे। सबसे पहले जो है अपना जो लिस्ट है उसको चेक कर लेना है कि आपका जो है लिस्ट में नाम है कि नहीं है। तो रजिस्टर लेवल का ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, अपना यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट, उसके बाद आप शहरी से हैं कि ग्रामीण से हैं वो बताएंगे, उसके बाद ब्लॉक सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद यहाँ पे पंचायत को सिलेक्ट करेंगे और सर्च का ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो पूरा जो है लेबर लिस्ट यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पे आपको ध्यान देने वाली बात यह है कि लेबर कार्ड का जो वैलिडिटी होता है ना, वो पाँच सालों के लिए ही होता है, उसके बाद फिर दोबारा आपको रिन्यूअल करवानी होती है। तो यहाँ पे आपको जो है रजिस्ट्रेशन का डेट मिलता है, तो आप देखेंगे कि आपने जो है कब रजिस्ट्रेशन किया हुआ है और उसके अगले पाँच सालों में ये जो है एक्सपायर हो गया होगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि इन्होंने जो है एक दिसंबर दो हज़ार सत्रह को रजिस्ट्रेशन किया हुआ है और इनका जो है लेबर कार्ड कहीं ना कहीं एक्सपायर हो चुका है। इसको चेक करने के लिए आपको यहाँ पे जैसे कि आपका नाम के सामने जो भी रजिस्ट्रेशन नंबर दिया हुआ है उसको आप यहाँ पे कॉपी कर लेंगे। कॉपी करने के बाद फिर इसी पोर्टल पे आएंगे, यहाँ पे लेबर रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन पे जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे जो है अप्लाई फॉर रिन्यूअल का एक ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद आपका जो पंजीकरण संख्या मांगेगा तो अपना लेबर कार्ड नंबर यहाँ पे डालेंगे और शो के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे।
अब यहाँ पे देख सकते हैं कि सभी जानकारी जो यहाँ पे इनका देखने को मिल जा रहा है कि इनका जो है आवेदन कब हुआ था, एक दिसंबर दो हज़ार सत्रह को आवेदन हुआ था और एक दिसंबर दो हज़ार बाईस तक जो है इनका labour card का वैलिडिटी था। लेकिन इनका labour card जो है पूरी तरह से एक्सपायर हो गया है, क्योंकि अभी जो है और जुलाई 2023 चल रहा है। तो ऐसे में इनको जो है रिन्यूअल करवानी होगी और रिन्यूअल करवाएंगे तो फिर पाँच साल के लिए इनका जो है रिन्यूअल होगा, यानी कि एक दिसंबर दो हज़ार सत्ताईस तक इनका रिन्यूअल हो जाएगा। तो यहाँ पे तीस रुपये का पेमेंट करके ये जो है अपना यहाँ पे रिन्यूअल कर सकते हैं। तो इस तरह से मैंने आपको जानकारी दी है कैसे चेक कर सकते हैं कि आपका जो है रिन्यूअल है या फिर नहीं है, और नहीं है तो उसको रिन्यूअल कैसे कर सकते हैं, मैंने यहाँ पे जानकारी दे दिया। अब यहाँ पे मान लीजिए अगर आपने बहुत पहले ऑफलाइन प्रक्रिया के माध्यम से labour card बनवाया हुआ है तो उसको जो है एक बार आप अप्लाई ज़रूर कर दीजिएगा ऑनलाइन। देखिए यहाँ पे बोला गया है कि old register construction worker apply online for registration, यहाँ पे क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद वेरीफाई आधार के ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ पे आधार नंबर वगैरह वगैरह यहाँ पे डालकर आवेदक का नाम डालकर ऑथेंटिकेट करके जो है फॉर्म को आप यहाँ पे अप्लाई करेंगे तो आपका जो labour card है वो ऑनलाइन बन जाएगा। उसके बाद मान लीजिए अभी तक आपका labour card नहीं बना हुआ है, आप भवन निर्माण से जुड़ी कामगार हैं, जैसे कि यहाँ पे बहुत सारे काम आपको देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि राजमिस्त्री है, हेल्पर है, बढ़ई है, लोहार है, पेंटर है, मतलब कि जो भी कंस्ट्रक्शन वर्कर होते हैं, जो भी उसमें काम होता है, अगर वो वर्क करते हैं तो आप अपना labour card बना सकते हैं। Labour card बनाने के लिए अप्लाई फॉर न्यू रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आधार सत्यापन के माध्यम से अपना सत्यापन करेंगे और यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई करेंगे, जिसमें मेरा प्रॉपर वीडियो है उस वीडियो को आप देख सकते हैं। तो इस तरह से जो है सारे जानकारी को आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। रजिस्ट्रेशन करने के बाद अपना जो रजिस्ट्रेशन का स्टेटस है यहाँ पे चेक कर सकते हैं, पेमेंट का जो स्टेटस है यहाँ से चेक कर सकते हैं। रिन्यूअल के लिए मैंने बता ही दिया, और अपना रजिस्ट्रेशन नंबर फाइंड करना चाहते हैं तो यहाँ से रजिस्ट्रेशन नंबर भी फाइंड कर सकते हैं। तो ये जो है छोटा मोटा अपडेट था जो मैं आपको बताना चाह रहा था, तो आप एक बार ज़रूर चेक कर लीजिएगा कि आपका labour card कहीं एक्सपायर तो नहीं हो गया है। एक्सपायर हो गया है तो जो भी कल्याणकारी योजनाओं का लाभ है, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं कि बहुत तरह के ऐसे लाभ है जो मिलता है, जैसे कि मातृत्व लाभ हो गया, विवाह सहायता हो गया, मृत्यु अंशदान हो गया, दाह संस्कार हो गया, शिक्षा के लिए सहायता, चिकित्सा सहायता, नगद पुरस्कार, पितृत्व लाभ, वार्षिक चिकित्सा सहायता का संचालन का जो लाभ है आपको नहीं मिलेगा। तो इस तरह से जो है अपील यहाँ पे किया गया है। पंद्रह नौ दो हज़ार तेईस से पहले अपना जो labour card है उसको रिन्यूअल जरूर करवा ले, या फिर आपने ऑफलाइन बनवाया है तो उसको ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन जरूर करवा ले, या फिर नया रजिस्ट्रेशन भी आप कर सकते हैं, वो तो कभी तक कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। तो जैसे कि आपने देखा कि मैंने आपको क्लियर करके बता दिया कि आखिर अपडेट क्या आए हुए हैं और इसके माध्यम से आपको क्या करना है, किस तरह से अगर आपका रिन्यूअल नहीं है तो किस तरह से करवा सकते हैं, और आपका अभी तक labour card नहीं बना हुआ है तो labour card के लिए किस तरह से ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें। चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप जहाँ भी रहें सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।